Steadicam. Steadicam motion picture कैमरे को स्थिर रखने के यंत्र का एक ब्रांड है, जो इसे ऑपरेटर के यांत्रिक रूप के चाल से मुक्त रखता है। एक असमान सतह पर भी जहां इसे तेजी से चलाया जा रहा है, इससे एक निर्विघ्न शॉट लिया जा सकता है। Steadicam का आविष्कार 1975 में कैमरामैन गैरेट ब्राउन द्वारा किया गया था और ये तब से उपयोग में है। ऑपरेटर एक हार्नेस पहनता है, जिसे Steadicam वेस्ट कहते हैं और जो एक आईएसओ इलास्टिक आर्म से जुड़ा हुआ होता है। यह एक मल्टी एक्सिस तथा अत्यधिक कम घर्षण वाले छल्ले द्वारा Steadicam आर्मेचर के साथ जुड़ा होता है, जिसके एक छोर पर कैमरा लगा होता है और दूसरे छोर पर उसे सीधा रखने के लिए एक प्रतिभार जुड़ा होता है। इस प्रतिभार में आमतौर पर बैटरी पैक और एक मॉनिटर भी शामिल होता है। मॉनिटर कैमरे के व्यू फाइंडर का विकल्प है, क्योंकि ऑपरेटर के लिए कैमरे की रेंज की गति सीमा स्वयं कैमरे के व्यू फाइंडर को निरर्थक बना देती है। फिल्म उद्योग में आर्मेचर और भार को परंपरागत रूप से स्लेड कहा जाता है, क्योंकि वे Steadicam के पुराने मॉडल की स्लेड के समान दिखते हैं। स्लेड में एक शीर्ष स्टेज जहां कैमरा जुड़ा होता है, एक पोस्ट जो अधिकांश मॉडल्स में ऊंचा किया जा सकता है, होती है। इसमें मॉनिटर और बैटरी नीचे लगे होते हैं, जिससे ये कैमरे के भार को काउंटर बैलेंस कर सके। इस प्रकार तल को ऊपर की तुलना में थोड़ा भारी बना देने के कारण Steadicam सीधा खड़ा रहता है और गिम्बल पर टिका होता है। यह पूरी रिग के गुरुत्व केंद्र को ऑपरेटर की उंगलियों से ऑपरेट करने की सुविधा देता है, जिससे अत्यंत आसान तथा अच्छे एडजस्टमेंट के साथ गिम्बल पर हल्का सा हाथ लगाने से भी कैमरे का चलना संभव हो पाता है। ऑपरेटर का कौशल वांछित फ्रेमिंग तथा संरचना अपने गिम्बल पर उसके स्पर्श द्वारा रखना है, जब रिग और ऑपरेटर गति में हों या स्थिर हों।